नमस्कार दोस्तों, भारतीय टेलीकॉम कंपनीज में जब से जियो की एंट्री हुई है तब से काफ़ी सारे समीकरण बदल चुके हैं और ये समीकरण इस बार ऐसे बदले हैं कि कोई समझ ही नहीं पा रहा है कि आखिर जियो को कैसे हराया जाए। हर कोई अपने तरीके से बदलने में लगा हुआ है। इस वीडियो में हम इस बारे में बात करने वाले हैं कि किस तरीके से टेलीकॉम कंपनीज अपने कस्टमरों को लूट रही है जो कि आपको पता भी नहीं चल रहा है, और कैसे trai अपने कस्टमर को बचाने के लिए सामने आया है। ऐसा पॉसिबल ही नहीं है कि आपने रिचार्ज ना कराया हो, चाहे Jio Airtel या आइडिया वोडाफोन हो, आपने रिचार्ज ना कराया हो। आप अभी रिचार्ज कराते हो तो आपको वैधता यानी वैलिडिटी 28 दिनों की मिलती है, लेकिन जो महीना रहता है वो रहता है 30 से 31 दिनों का। मतलब हर महीने ऑन एवरेज हम मान लें, मतलब ढाई दिन आपके एक्स्ट्रा रहते हैं जिसकी आपको वैलिडिटी नहीं मिलती। अब ऐसे में होता क्या है, जब आप ढाई को गुणा करते हो 10 से तो वो हो जाते हैं 25 दिन, और ठीक ही ऐसे ही हो जाते हैं 28 दिन। मतलब आप 28 28 दिनों के बाद रिचार्ज करवाते ही हो हर महीने के लिए, और जो बचे हुए 28 दिन होते हैं साल के, उसके लिए आपको 13वां रिचार्ज भी करवाना पड़ता ही है। यानी कि एक साल में आपको रिचार्ज करवाने पड़ते हैं 13। इसको लेकर कई लोग पहले भी शिकायत कर चुके हैं। trai के इस फैसले के बाद माना जा रहा है कि कस्टमर की ओर से एक साल में कराए गए रिचार्ज की संख्या में कमी आएगी। ऐसा करने से ग्राहकों के एक महीने के एक्स्ट्रा पैसे बचेंगे। trai ने टेलीफोन कंपनीज को एक नोटिफिकेशन जारी किया है जिसके मुताबिक सभी टेलीफोन कंपनीज को कम से कम एक प्लान वाउचर, एक खास टेरिफ वाउचर और एक कॉम्बो वाउचर लाना होगा, जिसकी वैलिडिटी 30 दिन की होनी चाहिए। इसके अलावा कंपनियों को नोटिफिकेशन की तारीख 60 दिनों के अंदर नियमों के आदेश का पालन करने को कहा गया है। कस्टमर का आरोप था कि मौजूदा टेलीफोन कंपनीज के रिचार्ज की कीमत लगातार बढ़ती जा रही है और वैलिडिटी कम होती जा रही है। trai इसी चीज़ को सुलझाने के लिए सामने आया है और कस्टमर को इस चीज़ से छुटकारा भी मिलने वाला है। Telecom regulatory authority of India मतलब trai ने प्रीपेड मोबाइल कस्टमर के हक में बड़ा फैसला दिया है। trai ने शुक्रवार को सभी मोबाइल कंपनी के सभी मोबाइल रिचार्ज की वैलिडिटी 28 दिनों के बजाय 30 दिनों के करने के निर्देश दिए हैं। इसके साथ ही अब टेलीफोन कंपनीज को अपने प्लान में स्पेशल वाउचर, एक कॉम्बो पूरे महीने की वैलिडिटी के साथ रखना होगा। पहले टेलीफोन कंपनीज के प्लान में 28 दिनों की वैलिडिटी होती थी, जिसकी वजह से कस्टमर को साल में 13 बार मंथली रिचार्ज कराना पड़ता था। ऐसे हर साल उन्हें एक एक्स्ट्रा रिचार्ज कराना पड़ता है। अगर वैलिडिटी 2 दिन बढ़ा दी जाएगी तो उन्हें राहत मिलेगी। trai ने अपने बयान में कहा है कि पिछले साल नवंबर 2021 के आखिरी तक मोबाइल कस्टमर की संख्या बढ़कर 119 करोड़ हो गई है। इस दौरान जियो और एयरटेल के कस्टमर में बढ़ोतरी देखी गई है। एक रिपोर्ट के अनुसार लास्ट ईयर अक्टूबर में रिलायंस जियो ने 17.6 लाख कस्टमर जोड़े हैं, जिसके बाद उनके नेट कस्टमर की संख्या 42.65 करोड़ के आसपास हो गई है। और वहीं एयरटेल के कस्टमर में 4.89 लाख की कमी देखी गई है। इसके बाद उनके नेट कस्टमर की संख्या 35.39 करोड़ के आसपास आ चुकी है।
जबकि वोडाफोन आइडिया के कस्टमर 9.64 लाख की कमी के बाद इनके नेट कस्टमर की संख्या 26.90 करोड़ हो गई है। तो हमें यहाँ साफ दिख रहा है कि जियो अभी तक मार्केट लीडर बना हुआ है और उसके कस्टमर में रेगुलरली इंक्रीज देखी जा रही है और दूसरी तरफ एयरटेल, आइडिया, वोडाफोन के कस्टमर रेगुलरली डिक्रीज देखी जा रही है। अब ऐसे में 12-13 का रिचार्ज ये हमसे करवा रहे थे, अब जब उनको रोक दिया गया है तो थोड़ा बहुत तो नुकसान वहाँ से भी उठाना पड़ेगा। आपका इस बारे में क्या सोचना है? trai का यह फैसला कस्टमर के लिए कितना प्रॉफिटेबल रहेगा, मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए। मिलते हैं नए वीडियो में, जब तक के लिए गुड बाय।